Hello friends, welcome to my channel at the rate Sarwar Hossain Dada, जहां आपको ज्ञान मिलेगा सबसे ज़्यादा। आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम लोग ज़रा हट के जो करंट अफेयर का सिलसिला था वो चालू रखेंगे और इसमें हम लोग ये भी सीखेंगे कि करंट अफेयर को कैसे पढ़ा जाएगा और करंट से स्टैटिक में कैसे जाया जा सकता है और जो एग्जामिनर है वो कौन सा लॉजिक से कोई कोई सवाल देता है, जो कि अक्सर आप लोग आके कहते हैं जो सर ये वाला सवाल ऐसा क्यों आया, ये तो नहीं आना चाहिए था, ये कहाँ से निकाल के लाया। तो उसका भी थोड़ा आइडिया आपको यहाँ मिल जाएगा, बट उसके लिए आपको पेशेंस का साथ सुनना होगा, समझना होगा, ठीक है। आ, तो आज हम लोग इस वीडियो में क्या क्या देखने वाले हैं, Laureus Awards 2023 का, Asian Athletics Championship 2023, World Athletics Championship 2023, para athletic world championship 2023, world athletic award 2023 और neerajchopra का बारे में डिटेल में जानेंगे। एक्चुअली ये वीडियो आज का जो स्पोर्ट्स का तो हमेशा कराते हैं, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी वगैरह बहुत सारा हुआ, आज ये पूरा पूरी एथलेटिक्स का ऊपर रहेगा। ओके, मजा आएगा, अच्छे से गौर से सुनिएगा, नया बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं Laureus Awards 2023 का बारे में। 2022 का जो भी परफॉर्मेंस था उसका बेस में ये दिया जाता है। तो स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था 2023 में लॉरियस का लायनल मेसी, जो कि अर्जेंटीना के खिलाड़ी आपको मालूम ही है, फीफा वर्ल्ड कप भी जिताया था, इसलिए इनको भी मिलता है। और ये पहली बार 2000 साल में दिया गया था टाइगर वुड्स को। टाइगर वुड्स आपको मालूम अगर है तो मैं बता दूं, ये गल्फ के बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा। एक टाइम ऐसा था जिनका पास मतलब बहुत ही पैसा है। और लास्ट ईयर हमेशा मैंने कहा है ना, एक साल पहले कभी देखना चाहिए, लास्ट ईयर 2022 में कौन जीता है, Max Verstappen. Okay, Red Bull के जो ड्राइवर है, इसका लेके एक शॉर्ट भी है, उसको देखिएगा। 2023 का जितना भी ग्रैंड प्री है उसका बारे में मैंने दिया है, सबसे ज़्यादा इन्होंने ही जीता है, और एक दो अलग नाम है उसको गौर से सुन लीजिएगा। अच्छा, स्पोर्ट्स वुमेन का अवार्ड इस बार लॉरियस का किसको मिला, सैली एन फ्रेजर, जो कि जमाइकन एथलीट से, यानी कि स्प्रिंटर है ये। जैसे कि जमाइका से उजैन बोल्ट भी थे, आपको मालूम है, अभी उनका भी नाम है इसमें, अभी मैं बताऊंगा कुछ दिन बाद, ठीक है। तो वैसे ही वो जमाइका से ही बिलोंग करते हैं। अच्छा, come back of the year award ये क्रिश्चियन एरिक्सन को मिला, जो कि डेनमार्क के फुटबॉल खिलाड़ी। क्रिश्चियन एरिक्सन कौन थे मालूम है? पिछला 2020 में जो यूरो कप हुआ था उसमें देखिएगा एक प्लेयर अचानक से खेल के दौरान हार्ट अटैक हो गया था, वही फिर कम बैक किया पिछला साल। ओके, तो आ, ये यूरो कप में, और इस बार का 2024 में भी यूरो कप होने वाला है, कहाँ होने वाला है? जर्मनी में होने वाला। गौर से ये कोई ना कोई एग्जाम में आ सकता है। अब break through of the year किसको मिला? कार्लोस अल्काराज, जो कि स्पेन के सेंसेशनल टेनिस प्लेयर है और जोकोविक को काफी टक्कर देते हैं, और जोकोविक का बाद मेरे ख्याल से इनका ही नंबर है रूल करने का। अच्छा, ये जो लॉरियस है ना, ये स्पोर्ट्स फॉर गुड फाउंडेशन है, ये किस्म का एनजीओ समझ लीजिए। ये खेल का प्रचार प्रसार के लिए 40 से ज़्यादा कंट्री में काम करता है और हेडक्वार्टर इसका लंदन में है। और सबसे ज़्यादा ये जो अवार्ड था लॉरियस का, ये रॉजर फेडरर को मिलता है।
पांच मिलता है इसको स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर के लिए और एक मिलता है कम बैक के लिए, तो टोटल छः। और सेरेना विलियम्स को वैसे ही चार मिलता है वुमेन्स वाला अवार्ड स्पोर्ट्स वुमेन और एक कम बैक के लिए। तो लॉरियस वाला समझ में आ गया आपको। अब हम लोग देखते हैं twenty fifth Asian athletics championship 2023, ठीक है। तो ये कहाँ हुआ था? बैंकॉक थाईलैंड में 12 से लेकर 16 जुलाई तक। और ये करा था कौन है? एशियन एथलेटिक्स एसोसिएशन। 1973 में इसका स्थापना हुआ था और हेडक्वार्टर सिंगापुर में है। और प्रेसिडेंट जो है अभी मौजूदा उनका नाम है दहलान अल हमद। और इससे पहले हमारे एक हिंदुस्तानी थे सुरेश कलमाड़ी, 2000 से 2013 तक इसके प्रेसिडेंट रह चुके हैं। अच्छा, अब देखिएगा, जैसे कि आपको मालूम है हम लोग हिंदुस्तान में रहते हैं, इंडिया में रहते हैं, और इंडिया एशिया के अंदर है और एशिया पूरा वर्ल्ड के अंदर है। तो कोई भी खेल का ना फेडरेशन का, जैसा क्रिकेट में देख लीजिए इंडिया में बीसीसीआई है, फिर एशिया का एशियन क्रिकेट काउंसिल है और वर्ल्ड का आईसीसी है। वैसे ही हर स्पोर्ट्स का देखिएगा ज़्यादातर का तीन रहते हैं, एक इंडिया का रहता है, एक एशिया का, एक वर्ल्ड का। तो चलो हम तीनों के बारे में बात करेंगे। तो ये एशियन एथलेटिक्स के बारे में मैंने कहा अभी। और 2025 में ये वाला जो Asian Athletics Championship है ये गुमी साउथ कोरिया में होने वाला है और 27 में जियामेन चाइना में। और इसका मैस्कॉट बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड हनुमान, जो हमारे यहाँ पर हिंदू भाई बहन पूछते हैं लॉर्ड हनुमान, उनको ही रखा गया था। और बैंकॉक ये तभी आसियन कंट्री है ना, वहाँ पर हमारा हिंदुस्तान का देखिएगा वो आपका मतलब महाभारत रामायण का बहुत प्रभाव है। अच्छा, इंडिया कितना मेडल जीता? सत्ताईस मेडल, छः बारह नौ, आपको समझ में आ गया होगा कितना दिन में, गोल्ड सिल्वर और ब्रॉन्ज है। और रैंक कितना है इंडिया का? थर्ड। और नंबर वन कौन करता है? जापान, सोलह ग्यारह दस यानी कि सैंतीस, और चाइना दो आठ आठ छः बाईस। अच्छा, एथलीट एक है ज्योति याराजी, जिन्होंने इंडिया के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता इस इवेंट में, हंड्रेड मीटर रेस हडल रेस में, और बाद में फिर एक सिल्वर भी जीतती हैं टू हंड्रेड मीटर रेस में। अच्छा, अब्दुल्ला अबू बकर, ये सब नाम याद रखिएगा, ये सब पूछा जा सकता है, सिर्फ नाम बोल देगा, बोलेगा कौन से खेल से हैं। अब्दुल्ला अबू बकर जो है ट्रिपल जंप से बिलोंग करते हैं। तजिंदर पाल सिंह तो ये शॉर्ट पुट में गोल्ड लाए, एशियन गेम्स वगैरह जब पढ़ाएंगे उसमें भी इनका जिक्र आएगा। और हाँ, ये इनको अर्जुना अवार्ड भी आज अनाउंस किया गया, अर्जुना अवार्ड भी इनको मिला है। अच्छा, अजय कुमार सरोज ये 1500 मीटर रेस में गोल्ड लाते हैं। और पारुल चौधरी, इनको भी मिला है अर्जुना अवार्ड, ये 3000 मीटर गोल्ड लाते हैं स्टेपल चेस में, ठीक है। अच्छा, स्टेपल चेस कौन से खेल होता है? अगर आपने पान सिंह पान सिंह तोमर मूवी देखा होगा इरफान खान का, उसमें वो स्टेपल चेस करते हैं। हमाओ बदलो पुरो ना हो हो दत्ता। अच्छा, अभिषेक पाल, इन्होंने गोल्ड तो नहीं जीता, ब्रॉन्ज जीता, मगर बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट में जीता। दस हजार मीटर का रेस में इन्होंने ब्रॉन्ज जीता। समझ में आ रहा है आपको? देखिए, यही सबसे जो बढ़िया करते हैं ये सब अर्जुन अवार्ड, खेल रत्न अवार्ड, ये सब में जाता है। ओके, उसके बारे में भी डिटेल वीडियो लाएंगे।
अच्छा, अब एथलेटिक्स फेडरेशन अभी हम लोग एशिया वाला देखे थे, ये एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया, इसके प्रेसिडेंट कौन है? अदिले सुमारीवल्ला, ठीक है। और ये पहले हिंदुस्तानी भी बने जो कि वर्ल्ड एथलेटिक्स एग्जीक्यूटिव बोर्ड का मेंबर बनने वाले। और इसके वाइस प्रेसिडेंट कौन है एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के? अंजू बॉबी जॉर्ज, ये भी बहुत बड़ा नाम है, अच्छा से याद रखिएगा। ये एक महिला थी और पहली इंडियन यही थी जो कि वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियन में कोई मेडल लाती है। इन्होंने 2003 का पेरिस ओलंपिक ब्रॉन्ज ओलंपिक बोले 2003 का पेरिस एथलेटिक चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज जीता था, अभी मैं बताऊंगा आपको। अच्छा, Para Athletics World Championship 2023 कहाँ हुआ? पेरिस में हुआ। देखिए सब अलग अलग कैटेगरी है, 8 से 17 जुलाई, और इंडिया ने रैंक किया नाइनटीन, तो उन्नीस नंबर रैंक आया 343, ठीक है। और ये अभी तक का बेस्ट है जब जितना बार भी इंडिया गया है। और Sumit Antil men's javelin throw में गोल्ड लाते हैं, सचिन सरजेराव खिलाड़ी ये भी मेंस शॉर्ट पुट में लाते हैं, और अजीत सिंह ये मेंस जैवलिन थ्रो में लाते हैं। और पैरा गेम में जब भी देखिएगा ना, साथ में F sixty four, F forty six, F forty eight ये सब रहते हैं, ये सब उन लोगों का कैटेगरी रहते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नाइनटीन्थ World Athletics Championship 2023 ये कौन कराता है? वर्ल्ड एथलेटिक्स, जो कि अभी मैंने कहा एक इंडिया वाला था, इंडिया का एशिया के अंदर में आता है, फिर टोटल ओवरऑल ये वर्ल्ड एथलेटिक्स के अंदर में आता है। अच्छा, इसका पहले का क्या नाम था पता है? I double A F, International Association of Athletics Federation, 2019 तक। उसका बाद इसका नाम वर्ल्ड एथलेटिक्स रख दिया गया, जो कि 1912 में स्टॉकहोम में बनता है, बट इसका हेडक्वार्टर अभी मोनाको में है। और इसके जो प्रेसिडेंट है सेबेस्टियन को। अच्छा, जितना भी इनकम्बेंट्स रहेगा ना, प्रेसिडेंट चेयरमैन वगैरह, इसका कोई गारंटी नहीं है। हाँ, ये आज के डेट में है, अगर कल रिजाइन दे सकते हैं, परसों निकाल दिया जा सकता है, ये सब हो सकता है। तो इस बार का जो World Athletics Championship 2023 था, ये बुदापेस्ट हंगरी में हुआ 19 से लेकर 27 अगस्त। और 20वां अगला जो होने वाला है 2025 में होगा टोक्यो में। हर चीज का अगला पिछला याद रखना है। अच्छा, पिछला कहाँ हुआ था? पिछला वाला यहाँ हुआ था आपका यूगेन, जो कि अमेरिका में था, ठीक है। वहां पर भी ये जो देखिए ना, सिल्वर जीते थे हमारे। अच्छा, neerajchopra ने इस बार गोल्ड जीता और इतिहास रचा, और उन्हें 88.17 मीटर दागा अपना भाला को। और 2022 में सिल्वर जीते यूगेन ओरेगॉन यूएस में जो हुआ था। ये तो एमटीएस में एक सवाल भी आया था लास्ट ईयर। और अरशद नदीम सेकंड आते हैं पाकिस्तान से 87.82 मीटर्स। और 100 मीटर रेस में एक्चुअली बहुत सारे इवेंट है, पर 100 मीटर हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है। 100 मीटर रेस में कौन जीतती है? वुमेन में, वुमेन में जीतती है शाह कैरी रिचर्डसन, यूएस की है, 10.65 सेकंड में। और मेंस नोआ लाइल्स जो कि यूएस से है, 9.83 सेकंड्स में। तो अभी ये जो मैंने कहा ना गोल्ड जीता, ये तो पहले हिंदुस्तानी बने, और ओवरऑल सिर्फ 3 मेडल ही है इंडिया का ये World Athletics Championship में। देखिए neerajchopra का ही दो है, 2023 में गोल्ड, 2022 में सिल्वर। और जो मैंने कहा अभी अंजू बॉबी जॉर्ज जो कि वाइस प्रेसिडेंट है हमारे इंडियन फेडरेशन की, एथलेटिक्स फेडरेशन की, उन्होंने जीता था एक ब्रॉन्ज, टोटल 3, ठीक है।
अच्छा, neerajchopra ने और एक क्या जीता, लोजेन डायमंड लीग 2023, इसमें भी 87.66 मीटर का थ्रो किया, ठीक है। और अब neerajchopra के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इनका जन्म होता है खांद्रा हरियाणा में 24 दिसंबर 1997, यानी कि दो दिन बाद ही है। उनका हाइट जो है 6 फीट है, वेट नहीं बोलूंगा क्या वेट कम बेसी होते रहते हैं। और ये जूनियर कमीशन ऑफिसर है, यानी कि सूबेदार है four Rajputana rifles of Indian army में, ठीक है। गोल्ड मेडल कॉमनवेल्थ गेम में 18 में जीतते हैं, एशियन गेम में जीतते हैं 2018 में, 2022 में भी अभी जो रिसेंटली हुआ वहाँ भी जीतते हैं। अर्जुन अवार्ड 2018 में मिलता है। खेल रत्न अवार्ड जो ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है 2021 में मिलता है। वैसे इस बार का किसको मिला? सैटशी को मिला, सैटशी जो बैडमिंटन का दो जो खिलाड़ी हैं, ठीक है। पद्मश्री 2022 में मिला इनको। विशिष्ट सेवा मेडल और अति विशिष्ट सेवा मेडल ये 26 जनवरी को दिया जाता है, 2020 और 22 में मिला। और फ्रेंडशिप एम्बेसडर ऑफ स्विट्जरलैंड भी बनाया गया इनको टूरिज्म के लिए, जो कि डब्ल्यू बी सी एस में आया था इस बार। और ए एफ आई जो है, ठीक है, यानी कि फेडरेशन जो है एथलेटिक्स का, वो उन्होंने सेलिब्रेट किया नेशनल जैवलिन डे 7 अगस्त को। 7 अगस्त को क्यों? 2020 का जो टोक्यो ओलंपिक था जो कि 2021 में हुआ था, उसमें 7 तारीख को ही इन्होंने गोल्ड लाए थे, इसलिए इनको गोल्डन बॉय भी कहा जाता है। पहले ओलंपिक में इंडिया का बस 2 ही गोल्ड है इंडिविजुअली, एक इनका है और इससे पहले अभिनव बिंद्रा का था, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। और हाँ, अभी रिसेंटली हाल ही में इनको लॉरियस का भी एम्बेसडर बनाया गया, एम्बेसडर का एक वीडियो उसको भी देख लीजिएगा आप लोग। अच्छा, वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2023, ठीक है, इसमें 6 जन को मिला है इस बार, 3 महिला 3 पुरुष। ट्रैक के लिए, यानी कि जो ट्रैक में दौड़ा जाता है, नो लाइल्स यूएस का 100 मीटर 200 मीटर 400 मीटर तक दौड़ते हैं। फेथ किपियोगॉन केन्या से है, ठीक है, ये महिला है। अच्छा, फील्ड के लिए, माने फील्ड में जो भी गेम होता है, मोंडे डुप्लांटिस पोल वॉल्ट करते हैं, स्वीडन से हैं। और यूलिमर रोजास जो कि ट्रिपल जंप करती हैं वेनेजुएला से। अच्छा, आउट ऑफ स्टेडियम माने स्टेडियम का बाहर जो खेल होता है, तो केल्विन किप्टुम मैराथन, मैराथन तो मालूम है ना, पूरा शहर शहर में दौड़ा जाता है, तो ये मेल में मिला है। और टिगिस असीफा मैराथन इथियोपिया से है ये। अब पहला बार ये 1988 में दिया गया था वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड दो नाइनटीन एट में उजैन, ठीक है, सॉरी किसको मिला था वो नहीं लिखा हुआ। और सबसे ज्यादा उजैन बोल्ट को मिलता है 6 बार, ठीक है। वहां देखिएगा रॉजर फेडरर को 5 बार मिला ना लॉरियस का, और यहाँ वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 6 बार उजैन बोल्ट को मिलता है। आ, दो तीन आ, देख लेते हैं। केनियन केल्विन किप्टुम में जो अभी देखा, केनियन केल्विन किप्टुम, इन्होंने मेंस मैराथन का रिकॉर्ड किया 2 घंटा 35 सेकंड में, आ, पूरा शिकागो मैराथन को इन्होंने कंप्लीट किया। और केरला होस्ट करने वाला है 2024 में, ये दो अलग से मिसलेनियस है, जैद चैरिटी मैराथन 2024 में, जो कि यूएई स्पॉन्सर करता है, ठीक है। तो अगर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यार बांटे, खुशियाँ बांटे और ज्ञान तो ज़रूर बांटे, और वीडियो को पूरा देखा करें, बहुत कुछ समझ में आएगा, आने वाले एग्जाम में आपको बहुत फ़ायदा होगा। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में।